नमस्कार, मैं Dr Rajneesh कुमार आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। आज की वीडियो लेक्चर में हम भ्रमरगीतसार के अगले पदों पर बातचीत करेंगे, जिसमें कि हमने इस वीडियो लेक्चर के पहले पद संख्या एक से लेकर ग्यारह तक आप सभी से बातचीत किया था, उसकी व्याख्या की थी और परीक्षाओं के दृष्टिकोण से जो महत्वपूर्ण तथ्य थे उनके प्रति सचेत किया था। आगे हम बात करेंगे कि जब उद्धव गोकुल जाने के लिए तैयार होते हैं तो बीच में एक पात्र आती है जिसका नाम है कुब्जा। ये भी उद्धव से कुछ अपनी बातें कहती है और इस पूरे पद में असूया भाव है। असूया भाव एक तरीके का संचारी भाव है और इस पद को इसलिए पढ़ाना बहुत जरूरी था क्योंकि यहाँ से कई बार सवाल बने हुए हैं। खासतौर से आपको ध्यान में रखना पड़ेगा कि संचारी भाव किसे कहते हैं और इस, इसकी संख्या कुल कितनी है। इससे तो आप परिचित होंगे जब आप रस पढ़े होंगे। लेकिन असूया भाव आखिरकार होता क्या है? असूया भाव का मतलब ये होता है कि जब हम दूसरे के गुण में दोष निकालने की कोशिश करते हैं या फिर प्रयास करते हैं तो उसे असूया भाव कहते हैं। यानी कि किसी का गुण हो और उस गुण को गुण न मानकर हम उसके दोष के रूप में देखते हैं। तो ये पद आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने जिन चार सौ पदों को संकलित किया है भ्रमरगीतसार में, इकलौता पद मुझे यहाँ पर दिखाई पड़ा है। तो चलते हैं, बात करते हैं उसी के ऊपर। आप देख रहे हैं ये जो बारहवां पद है, यही है उद्धव प्रति कुब्जा के वाक्य। इसके पहले एक से लेकर ग्यारह पदों पर हमने देखा था कि कृष्ण के कथन थे उद्धव के प्रति, यानी कि कृष्ण उद्धव को समझा रहे थे और कह रहे थे कि गोकुल जाना तो किसको किसको याद करना है, नंद बाबा से मिलना है, वृषभानु से मिलना है, जसोमती मैया से मिलना है, गोपियों से मिलना है, सुदामा से मिलना है। तो इन सभी को याद करते हैं और फिर उद्धव को प्रेरित करते हैं कि आप गोकुल जाइए। लेकिन बीच में भ्रमरगीतसार में सूरदास ने कुब्जा का बड़ा ही अच्छा प्रयोग किया है। उसके माध्यम से उद्धव को कुछ बातें कही गई हैं। हो सकता है कि इस पद को लिख कर परीक्षा में पूछा जाए कि ये किसका कथन किसके प्रति है या फिर इसमें कौन सा भाव है। असूया भाव है। असूया भाव मैंने बता दिया आपको कि जब किसी व्यक्ति के गुण को हम गुण न मानकर दोष के रूप में देखने लगते हैं तो वो असूया भाव कहलाने लगता है और यह क्या है, एक संचारी भाव है। इतने तथ्यों को जरूर आप ध्यान में रखिए। बाकी जैसे जैसे पद को हम पढ़ेंगे, इसकी व्याख्या को देखेंगे तो असूया भाव एकदम से क्लियर होता जाएगा। और इसके पहले हमने बताया था कि भ्रमरगीतसार में उपालंभ की प्रधानता है, यानी कि उलाहना शिकायत की गई है। जहां आपने देखा कि एक से लेकर ग्यारह पद में कृष्ण गोकुल के लोगों के प्रति भी कुछ कुछ शिकायत करते हैं कि मुझे आए हुए इतने दिन हो गए लेकिन कोई हमारा हाल चाल लेने के लिए नहीं आया, संदेश भी नहीं कोई पहुंचाया, इनको भी दुख है।
वहीं पर आप देख रहे हैं कि कुब्जा भी उद्धव से कुछ शिकायत करेगी गोकुलवासियों की। तो यहाँ पर देखते हैं कि ये जो पद है राग सारंग में है। कुब्जा कहती है उद्धव से, सुनियो एक संदेश उधो तुम गोकुल को जात, ता पाछे तुम कहियो उनसो एक हमारी बात। अब यह निश्चित हो गया है कि उद्धव गोकुल जाएँगे और ये जानकारी कुब्जा को होती है और वो तुरंत आकर, कुब्जा आपके मन में आ रहा होगा कि आखिरकार कौन है। ऐसा माना जाता है कि मथुरा में एक दासी है जिसे कृष्ण से प्रेम है, इसी को कुब्जा कहा गया है, ठीक है, या फिर आप पटरानी भी इसको कह सकते हैं, कृष्ण से प्रेम करने वाली महिला। वो ये नहीं चाहती है कि कृष्ण का लगाव गोकुल से बना रहे, वो चाहती है कि यहाँ पर आए हैं तो बस यहाँ से के जो लोगों से जुड़े और मुझसे जुड़े रहे। तो शिकायत करते हुए क्या कहती है, आपने दो पंक्तियों को देखा। सुनियो एक संदेशो उद्धव तुम गोकुल को जात। हे उद्धव, तुम गोकुल जा रहे हो तो मेरा एक संदेश सुनो या फिर मेरा एक संदेश ध्यान में रखो। ता पाछे तुम कहियो उनसे एक हमारी बात। और जब तुम गोकुल पहुंचना तो वो जो गोपियां हैं, वहां के जो वासी हैं, उनसे हमारी एक बात जरूर कहना। माता पिता को हेत जान के कान्ह मधुपुरी आए। मधुपुरी शब्द पहले भी आया हुआ था, आपके दिमाग में आ गया होगा कि इसका अर्थ क्या होगा। माता पिता को हेत जान के कान्हपुरी मधुपुरी आए, नाहिन श्याम तिहारे प्रीतम ना जसुदा के जाए। कुब्जा कर रही है कि हे उद्धव, मेरा एक संदेश उन लोगों को जरूर बताना कि कृष्ण मथुरा क्यों आए थे, माता पिता के प्रेम की वजह से आए। हेत मतलब प्रेम, यानी कि वासुदेव और देवकी के प्रेम के कारण कृष्ण मधुपुरी मथुरा आए। नाहिन श्याम तिहारे प्रीतम, तिहारे उन गोपियों के लिए है। कुब्जा का मानना है कि गोपियों को बोल देना कि वो इस भ्रम में न रहें कि कृष्ण उनके हैं। ना ही श्याम तिहारे प्रीतम, वो तुम्हारे, तुम सबके प्रीतम नहीं है, और न ही जसुदा के जाए मतलब पुत्र, और न ही वो जसुदा के पुत्र हैं। भले यशोदा ने कृष्ण का लालन पालन किया, लेकिन सही मायने में वो उनकी माता नहीं है, उनकी माता तो देवकी रही है, जो कि सत्य है एक तरीके से देखा जाए। लेकिन किसी से लगाव, किसी से जुड़ाव और प्रेम कभी भी हो सकता है, उसके व्यवहार से और उससे, उसके साथ रहने से भी। और कहा जाता है भारत में तो किसी के साथ अगर आप पांच कदम चल देते हैं तो भी आपका जुड़ाव हो जाता है। तो यहाँ पर कुब्जा एक तरीके से याद दिला रही है कि कृष्ण मथुरा किसी के दबाव में नहीं आए हैं, बल्कि वो अपने माता पिता के प्रेम के आकर्षण के कारण आए हुए हैं। और ये भी है कि गोपियां जो कृष्ण के ऊपर अपना दावा पेश करती हैं और कहती हैं कि हम उनकी प्रेमिकाएं हैं या फिर उनसे प्रेम करती हैं, तो ये भी भ्रम है, उनके नहीं है, बल्कि और यहाँ तक कि जसुदा के भी पुत्र नहीं है। आगे की पंक्तियां हैं कि समझो बूझो अपने मन में, तुम जो कहाँ भलो किन्हो, कह बालक तुम मत ग्वालिनी, सबय आप बस किन्हो। फिर से कुब्जा कहती है कि तुम लोग समझो और बूझो अपने मन में, अपने मन से पूछो कि तुम लोगों ने कृष्ण का कितना भला किया। विचार करो, भला नहीं किया बल्कि क्या किया कि उनको फंसाया, एक तरीके से देखा जाए तो। कहती है कि कह बालक तुम मत ग्वालिनी, तुम लोग मदमस्त ग्वालिनी गोपियां, और यहाँ पर शब्द प्रयोग किया जाता है अहिरीन का भी शब्द प्रयोग किया जाता है कि तुम लोग मदमस्त ग्वालिनी इस बालक को अपने प्रेम जाल में फंसा ली। और यशोदा की तरफ फिर से संकेत कर रही है कुब्जा कि यशोदा का देखिए कितना माखन के लिए कृष्ण को सजा वो देती रही और जसोदा माखन काजे बहुतक त्रास दिखाई। जिस जसोदा के बारे में कहा जा रहा है कि कृष्ण से बहुत प्रेम करती थी, वही जसोदा देखा जाए तो माखन के लिए कितना कृष्ण को दंडित किया, परेशान किया, त्रासित किया। इस चीज को भी हमें नहीं भूलना चाहिए। ये कुब्जा का कहना है। और जैसा कि मैंने बताया कि इसमें असूया भाव है। आप देख रहे हैं कि जितने गुण हैं वो किसमें बदल जा रहे हैं, दोष में बदल जा रहे हैं। यही क्या है, असूया भाव है। और ये तो इंटरव्यू इत्यादि में भी पूछा जा सकता है। तो जो विद्यार्थी यहाँ पर इस लेक्चर को सुन रहे हैं, अपना मानकर देख रहे हैं, निश्चित तौर पर कॉन्फिडेंस के साथ इंटरव्यू में जाएंगे, वहां तुरंत बता देंगे कि असूया भाव एक संचारी भाव है और उसका मतलब ये होता है कि जब किसी व्यक्ति के गुण को दोष में बदल दिया जाता है तो असूया भाव कहलाता है। और यही उदाहरण दे देंगे। इसके बाद जो भी एक्सपर्ट्स हैं वो एकदम शांत हो जाएंगे और उनको लगेगा कि ये विद्यार्थी गंभीरता से पढ़ा हुआ है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ऊपर की जितनी भी पंक्तियां हैं, यहाँ से इसकी शुरुआत हुई है, एक तरीके से देखा जाए तो पांचवी पंक्ति से। कुब्जा जो है तमाम गुणों को दोषों में बदल रही है। उसका मानना है कि जितनी भी गोपियां हैं वो कृष्ण को बालक मानकर अपने प्रेम जाल में फंसा ली। यशोदा एक छोटी सी चीज माखन के लिए कृष्ण को बहुत परेशान की, बहुत उनको दंडित की। और आगे कहती है, तुम ही सबय मिली दांवर दिन्ही, रंच दया नहीं आई। और यहां तक कि अगर कृष्ण ने माखन चोरी की तो तुम सब मिलकर उन्हें रस्सी में बांधा, ओखली में भी बांधा, तुम लोगों को रंच मात्र भी दया नहीं आई, तनिक या फिर जरा सी भी दया नहीं आई। और आगे कहती है, और वो वृषभानु सुता जो किन्ही सो तुम सब जिय जानो।
यह याही लाज तजी ब्रजमोहन, अब काहे दुख मानो। यहाँ तक कि कुब्जा जो है राधा को भी नहीं छोड़ती है। एक चीज आपने देखा होगा, अगर लगातार मेरे चैनल से जुड़कर भ्रमरगीतसार के पदों को देखा होगा तो वृषभानु सुता, एक जगह आपने देखा लिखा था कि वृषभानु तनया, सबका मतलब एक ही है। आपका इस वीडियो लेक्चर के साथ साथ या पदों की व्याख्या के साथ साथ पर्यायवाची शब्द भी मजबूत हो रहा है। एक शब्द और मैंने बताया था वृषभानुजा, ठीक है, और आपने यहाँ पर देखा वृषभानु सुता, तो तीनों शब्द एक ही हैं, राधा के लिए यहाँ पर प्रयुक्त हुए हैं। कुब्जा कहती है कि राधा भी कृष्ण से प्रेम की और उनको यही कहे कि तुम सब, तुम मेरे लिए हो, मेरे जान से भी प्यारे हो। एक तरीके से सभी लोग मिलकर जहां कृष्ण को छलने का काम किया, इसी कारण कृष्ण ब्रज को छोड़कर वापस मथुरा आ गए। तो अब क्यों आप सभी दुखी हो रहे हैं? कुल मिलाकर यही बात कहनी चाह रही है कुब्जा। और आगे है कि सूरदास यह सुनी सुनी बातें श्याम रहे सिरनाई। और कुब्जा की इन बातों को सुनकर जो कृष्ण है वो अपना नतमस्तक किए रहे। इत कुब्जा एक प्रेम ग्वालिनी कहत न कछु बनी जाई। कृष्ण सोच रहे हैं सिर नीचे करके कि एक तरफ कुब्जा इनके प्रेम में पड़ी हुई है और दूसरी तरफ जो गोपियां हैं वो भी कृष्ण के प्रेम आकर्षण में फंसी हुई हैं। अब ये संशय की स्थिति में है कि आखिरकार कृष्ण करें तो क्या करें। तो इस पूरे पद में आपने देखा कि इकलौता ऐसा पद है 400 पदों में जो, जो कि उद्धव प्रति कुब्जा के वाक्य के तौर पर है। तो इस पूरे पद में आपने देख लिया कि किसके द्वारा क्या संवाद किया गया है और इसमें कौन सा भाव है, असूया भाव है, और असूया भाव किसे कहते हैं ये भी क्लियर हो गया होगा और उदाहरण के माध्यम से भी आप पूरा समझ गए होंगे। ठीक है, तो इस तरीके से आपने देखा कि कुब्जा जो है गोपीवासी, जो भी गोकुलवासी हैं उनके गुणों को भी दोष में बदल दिया, जशोदा के भी गुण को दोष में बदल दिया, राधा को भी कहा कि वो भी अपने प्रेम में कृष्ण को फंसाए रखा। इसके बाद सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए कृष्ण मथुरा चले आए और कारण यह था कि उनको अपने माता-पिता की याद आने लगी और उसी प्रेम में आ गए वो। तो क्यों लोगों को दुख हो रहा है। ठीक है, तो ये पूरा पद था, उसकी व्याख्या थी। उम्मीद है कि आप सभी को समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से असूया भाव प्रस्तुत किया जाता है। आपने व्यवहारिक जीवन में भी देखा होगा कि अगर कोई व्यक्ति अपने गुणों के माध्यम से ऊंचाइयों तक जाता है, सफलता तक जाता है या फिर अच्छे कामों में जाता है, तो बहुत सारे उसके निंदक होते हैं जो कि उसी गुण को दोष के रूप में देखते हैं और बाद में बोलते हैं कि उसकी नौकरी तो सेटिंग से लगी और बाकी वो कहाँ बहुत पढ़ने में अच्छा था। तो इस तरीके से आपने देखा होगा व्यवहारिक जीवन में। तो कहीं ना कहीं कुब्जा भी एक मनुष्य के रूप में ही है, तो उसको भी अच्छा नहीं लग रहा है कि जिस व्यक्ति से वो प्रेम कर रही है, आकर्षण जिसके प्रति हुआ है कृष्ण के प्रति, उसे और भी कोई प्रेम करे। मैंने श्रद्धा और भक्ति में निबंध में आपको बताया था प्रेम और श्रद्धा के बीच में क्या अंतर होता है। प्रेम एकनिष्ठ होता है और कोई नहीं चाहता है कि दूसरा व्यक्ति भी उसी व्यक्ति से प्रेम करे जिससे कि मैं कर रहा हूँ। तो ये सारी चीजें हैं। तो यहाँ पर पूरा पद आपको समझ में आ गया होगा, कमेंट्स कर कर जरूर बताइएगा। आगे हम पद संख्या पर बात करेंगे और खास तौर से मेरी कोशिश है कि 21 से लेकर जो 70 तक के पद हैं उनको एक वीडियो लेक्चर में मैं कवर करने की कोशिश करूं, नहीं तो फिर जल्दी जल्दी मैं इसको कंप्लीट कर दूं। तो परेशान होने की जरूरत नहीं है। खासतौर से जो झारखंड है पीजीटी हिंदी के विद्यार्थी तैयारी कर रहे हैं वो अपनी तैयारी को लगातार जारी रखें और कॉन्फिडेंस के साथ परीक्षा में जाएं। परीक्षा के पहले तक उनको प्रैक्टिस सेट भी दिया जाएगा और सब्जेक्टिव तौर पर तो हम साथ में जुड़े ही हुए। कई बार इंटरनेट कनेक्शन इत्यादि की दिक्कतें आ जाती हैं और नेटवर्क प्रॉब्लम भी आता है तो समय पर वीडियो नहीं अपलोड हो जा हो पाती हैं। तो जैसे परिस्थितियां अनुकूल होती रहेंगी तुरंत तुरंत हम काम करेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।